शनि अपने फल जब भी दशा अंतर्दशा में आते हैं तो निश्चित रूप से देते हैं, लेकिन कुंडली में शनि का पाप प्रभाव हो तो शनि के फलों में देरी की संभावनाएँ ज़रूर बनती हैं। तो व्यक्ति को जो है ना अपने फल प्राप्ति में व्यक्ति को बहुत प्रतीक्षा करनी पड़ती है, लेकिन शनि जो है वो मेहनत अगर व्यक्ति करता है तो फल अवश्य देते हैं, देरी से देते हैं लेकिन उसका शुभ फल जो है ज़रूर प्रदान करते हैं। जन्म कुंडली में शनि की स्थिति शुभ हो तो व्यक्ति बहुत अनुशासित होता है, बहुत ही गंभीर स्वभाव का, हार्डवर्किंग, प्रैक्टिकल होना, डिसिप्लिन होना, क्लियर, बिल्कुल स्पष्ट बोलने वाला होता है। शनि अगर अच्छा है कुंडली में, व्यक्ति आत्मविश्वासी भी बनता है, एक अच्छी प्रबल इच्छा शक्ति उसमें होती है, बहुत महत्वाकांक्षी होता है। साथ ही साथ शनि व्यक्ति को ना मितव्ययी बनाता है, मितव्ययी यानी कम खर्च करने वाला। और कुंडली में अगर शनि ट्वेल्थ हाउस व्यय भाव में हो ना तो व्यक्ति व्यय करने में, खर्च करने में बहुत सोच विचार करता है। तो शनि से प्रभावित व्यक्ति जो है हर कार्य को बहुत परफेक्शन से करने में बिलीव करता है, हर कार्य के प्रति बहुत सचेत रहता है। यही कारण है कि शनि प्रधान व्यक्ति जो है अपने काम में पूरे पूर्ण रूप से कुशल होता है और एक अच्छी जो है वो कुशलता हासिल करता है, अपने कार्यक्षेत्र में दक्ष बन जाता है पूरी तरह से। सामाजिक आर्थिक स्थिति में बदलाव करने में शनि बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। एक अच्छा शनि कुंडली में व्यक्ति को त्यागपूर्ण जीवन जीने वाला, सिंप्लिसिटी, बहुत साधारण तरीके से जीवन जीने वाला बनाता है। भले उसके पास बहुत कुछ हो लेकिन वो फिर भी बहुत साधारण तरीके से अपने जीवन को व्यतीत करता है, सादगी के साथ। इसके अतिरिक्त शनि का शुभ होने पर व्यक्ति विद्वान भी होता है, अच्छे विचारों वाला भी होता है, आध्यात्म की ओर भी पूरा झुकाव लेता है वो, और धर्मशास्त्रों का अध्ययन करने वाला, लेखन में भी अच्छा यश और सम्मान प्राप्त करता है, अच्छे राइटिंग स्किल्स होना, स्पिरिचुअल होना, ये सब देखा गया है। अब शनि की अशुभ स्थिति की बात करें, शनि अगर अशुभ अवस्था में, ऐसे नीच हो गया है, अस्त अवस्था में आया है, तो कहीं ना कहीं से व्यक्ति की जो मित्रों की संख्या है ना, उसके फ्रेंड्स बहुत कम होते हैं, व्यक्ति डाउटफुल नेचर का रहता है। आ, ऐसा योग व्यक्ति को आ, ऐसा बनाता है कि अपनी मन की बात किसी से भी नहीं शेयर करता है, और कुंडली में जो अशुभ शनि है वो व्यक्ति को आलसी बना देता है, काम करने से व्यक्ति कतराता है। कुंडली में अशुभ शनि हो तो व्यक्ति झूठ बहुत बोलता है, और शनि की अशुभता व्यक्ति को कई तरह की मानसिक और स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ, शारीरिक व्याधियाँ भी देती है। अशुभ अवस्था व्यक्ति को जीवन में बहुत संघर्षों का सामना करवा देती है शनि की, तो कार्य को पूरा होने में भी उसको संघर्ष देखने को मिलते हैं। शनि ग्रह कुंडली में कितना अशुभ हो जाएगा, शुभ हो जाएगा, ढैया साढ़े साती के दौरान किस तरह से वो अच्छे बुरे फल दे पाएगा, उस चीज़ को निर्धारित करने में कुंडली में चंद्रमा ग्रह की भी बहुत खास जो है वो भूमिका होती है।
चंद्रमा कुंडली में किस भाव का स्वामी है, कारक है या अकारक है, कुंडली में शुभ भावों से संबंध रखता है या अशुभ भावों के साथ, पक्षबली है या कमज़ोर हो गया है, किस राशि में है, किस नक्षत्र में है, किन अंशों पे है, चंद्रमा का नक्षत्र स्वामी कौन है। चंद्रमा और शनि के दोनों की डिग्री को, अंशों को देखना बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ शनि किस भाव का स्वामी है, किस किस भाव पे शनि का प्रभाव पड़ रहा है, कौन सी दृष्टि में शनि जो है शनि की दृष्टि में कौन से भाव आ रहे हैं। तो इस अकॉर्डिंग जो है वो शनि की ढैया साढ़े साती या शनि के समय में जो है मिलने वाले फलों को निर्धारित किया जाता है। शनि ग्रह जितना कष्ट और हानि देता है उतनी लाभ, यश और सम्मान भी देता है। तो जन्म कुंडली में जैसे कि मैंने बताया कि चंद्रमा की स्थिति बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि साढ़े साती हो या ढैया तो चंद्र राशि के ऊपर से शनि का गोचर होता है तो व्यक्ति की चंद्रमा बहुत जो है वो प्रभावित होता है। चंद्रमा क्या है, मन है, इमोशंस है, व्यक्ति के थॉट्स हैं। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि शनि की ढैया साढ़े साती का प्रभाव हो, कुंडली में चंद्रमा पूर्ण बली हो, उच्च हो, वृषभ राशि में हो, अपनी स्वराशि का हो, शुभ ग्रहों के साथ योग बना रहा हो, शुभ प्रभाव में हो, तो फिर शनि के अशुभ प्रभाव जो साढ़े साती ढैया के हैं वो काफ़ी कम हो जाते हैं। लेकिन अगर चंद्रमा निर्बल है, शत्रु राशि में है, नीचस्थ है, पक्षबली नहीं है, तो फिर शनि की अशुभता में जो है वो वृद्धि हो जाती है, जिससे व्यक्ति को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। उसमें भी मेंटल जो है ना वो टेंशन, एंग्जाइटी, स्ट्रेस, तनाव ज़्यादा बना रहता है। बहुत जल्दी व्यक्ति बेचैनी महसूस करता है, बहुत ईजीली चीज़ों में जो है वो आसपास के लोगों में, चीज़ों में वो बहुत डिटैचमेंट फील करता है, अननेसेसरी के मेंटल प्रेशर से वो गुजरता रहता है।
देखिए, शनि ग्रह है तो दुख, निराशा, पीड़ा के कारक, और शनि की दशा हो, ढैया हो, साढ़े साती हो और कुछ भी अनिष्टकारी ना हो, ऐसा तो नहीं हो सकता है। ज़रूर होता है, सफरिंग ज़रूर होती है व्यक्ति को, पीड़ा ज़रूर होती है, दुख निराशा का सामना भी करना पड़ता है। आ, तो ऐसे में ज़रूरत क्या होती है कि शनि के समय में दुख, पीड़ा, निराशा जो भी मिलती है उसका असर अपने जीवन पर हावी ना होने दें या किसी तरह का उस चीज़ का जो है प्रेशर आप पर ना पड़े। आ, उसके लिए सिर्फ़ और सिर्फ शनि की दशा में ज़रूरत होती है पेशेंस की। एक अच्छा धैर्यवान व्यक्ति जो है वो अच्छे शनि को दिखाता है। पेशेंस, धैर्य रखना और कर्म बिना सोचे किसी तरह का त्याग भाव से कर्म करते रहना। मेहनत अगर हो रही है तो उसमें आ, ये नहीं सोचना कि अभी क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, बस उस मेहनत को करते जाना और किसी के साथ भी कुछ गलत करने की इच्छा तक ना रखना। शनि की दशा में मिलने वाले सभी नकारात्मक चीज़ों को ख़त्म करती है।